गर्मा गर्म राइस में घी डालती हूँ, होममेड घी। इसमें ऐड करती हूँ Amde ki bhaji की चटनी और उसको अच्छे से मिक्स करके खाते हैं। बहुत ही माउथ वाटरिंग चटनी है, मानसून में बहुत ही टेस्टी Spicy Spicy चटनी। चलिए आप सबको इसकी रेसिपी बताती हूँ। आप देख सकते हो वीडियो में ये है Amde ki bhaji, जो एक बंच पूरा ली हूँ मैं। आप जितनी क्वांटिटी चाहे उतनी क्वांटिटी आप ले सकते हो। मुझे इतना बस्तर में इतना ही ली हूँ। सबको मालूम होती ये भाजी बहुत ही हेल्थी भी हेल्थी भाजी है। मानसून में बहुत ही ग्रीन लीव्स भाजी, अच्छे अच्छे भाजी मिल जाती है घर के पास ही। आप देख सकते हो इस जैसा मैं वीडियो में दिखा रहा हूँ उसी तरह से इसको क्लीन करना है। एक एक लीव्स को तोड़ते जाना है इसको। सारा बंच पूरा भी मैं इस तरह से तोड़कर एक प्लेट में डाल लूँगी। अब देख सकते हो वीडियो में इस तरह से सारा Amde ki bhaji को मैं इस तरह से पत्ते पत्ते निकाल लूँगी। आप देख सकते हो वीडियो में इस तरह से करके इसको अच्छे से वॉश करके साइड में रख लेती हूँ। अभी मैं स्टोव ऑन करके कढ़ाई रख ली हूँ। इसमें ऐड करी हूँ Oil. Oil गर्म होते ही इसमें Peanuts ऐड करती हूँ। बस थोड़े से Peanuts को सौते कर लेते हैं। स्टोव की फ्लेम को लो फ्लेम में रखकर इसको अच्छे से सौते कर ली हूँ मैं। फिर इसमें ऐड करती हूँ dhaniya, थोड़े से dhaniya ऐड करी हूँ, थोड़ा सा Jeera ऐड करी हूँ, थोड़े से methi दाना और थोड़ा सा राई को ऐड करी हूँ मस्टर्ड। इन सारे चीज़ों को अच्छे से सौते कर लेते हैं। फिर इसमें ऐड करती हूँ Red chillies. Red chillies को अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करना है, ज़्यादा स्पाइसी खाते हो तो ज़्यादा ऐड कर सकते हो। फिर इसमें ऐड करती हूँ थोड़ा सा इमली। वैसे भी Amde ki bhaji थोड़ा खट्टी ही रहती है, आप चाहे तो इमली को स्किप कर सकते हो। मुझे थोड़ा खट्टी थोड़ा स्पाइसीनेस चाहिए था, इसलिए मैं थोड़ा सा इमली को ऐड करी हूँ। अभी सारी चीज़ें अच्छे से सौते हो गए हैं, मैं इसको एक प्लेट में निकाल लूँगी। अब देख सकते हो वीडियो में उसी कढ़ाई में मैं और थोड़ा सा Oil को ऐड करती हूँ। फिर इसमें ऐड करेंगे अच्छे से वॉश किए हुए Amde ki bhaji। काफ़ी लोग इसको ऐसे गोंगुरा भी बोलते हैं, गोंगुरा चिकन बनाते हैं, गोंगुरा मटन भी बनाते हैं। आप देख सकते हो अच्छे से वॉश किए हुए Amde ki bhaji को कढ़ाई में ऐड कर ली हूँ। एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसको फाइव मिनट्स के लिए पकने के लिए इस तरह से छोड़ देती हूँ। मैं थोड़ा सा पानी ऐड नहीं करती हूँ, थोड़ा सा भी।
इसी भाजी से ही अच्छे से पानी निकल जाएगा, उसी में ही ये अच्छे से कुक भी हो जाएगी। इसकी क्वांटिटी आप देख सकते हो कितनी कम क्वांटिटी हो गई है। इसको एक बार मिक्स कर लेती हूँ। एक वन मिनट या टू मिनट्स के लिए पका लेती हूँ। फिर इसमें एक टू Tomatoes को ऐड करती हूँ रफली चॉप करके। आप देख सकते हो टू मिनट्स हो गया है, बहुत कम क्वांटिटी हो गई है। अब इसमें कितना सारा पानी भी निकल गया है। अब इसमें टू Tomatoes को रफली चॉप करके डाल लेती हूँ। आपकी भाजी की क्वांटिटी के हिसाब से आप इसको Tomatoes की क्वांटिटी भी बढ़ा या कम कर सकते हो। आप देख सकते हो इसको एक बार अच्छे से मिक्स करने के बाद एक फाइव मिनट्स के लिए पका लेते हैं। आप देख सकते हो फाइव मिनट्स के बाद बीच बीच में मैं हिलाती रही थी इसे, वरना नीचे चिपक जाएगा। अभी Tomatoes भी अच्छे सॉफ्ट हो गए हैं, Amde ki bhaji भी अच्छे से पक चुकी है। इसको मैं ठंडा करके बाद में ग्राइंड कर लूँगी। आप देख सकते हो मैं एक मिक्सी जार ले ली हूँ, सारी चीज़ें अच्छे से ठंडे कर ली थी मैं। अभी एक मिक्सी जार में जो सौते किए हुए Peanuts, dhaniya, Jeera, मेथी दाना, Red chilli इसको ऐड कर लेती हूँ। फिर इसमें ऐड करती हूँ Garlic. थोड़ा Garlic की क्वांटिटी ज़्यादा ही रखना, टेस्ट बहुत अच्छा आता है इसलिए। अभी इसको एक बार रफली ग्राइंड कर लेते हैं। आप देख सकते हो रफली इसे ग्राइंड कर ली हूँ। एक बार मिक्स करती हूँ, फिर इसको एक, एक और बार ग्राइंड करते हैं। एक ही बार इसको बारीक से ग्राइंड नहीं करना। आप देख सकते हो ये अच्छे से अभी ग्राइंड हो गया है, एकदम बारीक से ग्राइंड कर ली हूँ मैं। इसको एक बार मिक्स कर लेती हूँ। फिर इसमें Amde ki bhaji और Tomatoes को डाल लेते हैं। Tomatoes और Amde ki bhaji अच्छे से ठंडा हो गया है। मैं अभी Salt को ऐड नहीं करी हूँ, लास्ट में ऐड करूँगी। अब इसको एक बार ग्राइंड कर लेते हैं, बस एक ऑन ऑफ करना है। अब देख सकते हो अभी इसमें मैं Salt ऐड करती हूँ। अपने टेस्ट के हिसाब से Salt को ऐड करना। आप चाहे तो इसी टाइम पे आप एक ऑनियन को भी रफली चॉप करके डाल सकते हो, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अभी आप देख सकते हो वीडियो में चटनी तो रेडी हो गई है। अभी चटनी के लिए हम तड़का रेडी करते हैं। अब तो ऑन करके एक पैन रख ली हूँ मैं। पैन गर्म होते ही Oil डाल लेते हैं। Oil भी अच्छे से गर्म हो गया है। इसमें ऐड करते हैं राई, mustard seeds और ज़ीरा और थोड़े से Curry leaves और ये Red chilli.
इसको थोड़ा सौते कर लेते हैं, फिर इसमें ऐड करेंगे जो ग्राइंड किए हुए चटनी। आप इसी टाइम में थोड़ा हींग को भी ऐड कर सकते हो, मैं हींग को ऐड नहीं करी हूँ, आप चाहे तो हींग को ऐड कर सकते हो। अभी ग्राइंड की हुई चटनी को डालकर इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आप 15 डेज़ के लिए भी स्टोर कर सकते हो इस चटनी को। थोड़ा और तेल ज़्यादा ऐड करके इसको अच्छे से मिक्स करके स्टोर कर सकते हो। चटनी रेडी हो गई है, इसको स्टोव ऑफ करके साइड में रख लेती हूँ।
अब देख
अब देख सकते हो चटनी को थोड़ा ठंडा होने के लिए रख ली हूँ मैं। जब चटनी अच्छे से ठंडा हो जाएगी तब मैं इसको एक कंटेनर में निकाल लूँगी। जब भी मुझे चाहिए थोड़ा थोड़ा निकाल के मैं इसको यूज़ कर लूँगी।
अब अब देख
ट्रैवल करना चाहते हो तो इस चटनी को लेकर जाइए, बहुत ही अच्छी बेस्ट रेसिपी है ये। जिसको भी बुखार आया है उनके लिए भी बेस्ट रेसिपी है।
हो मैं एक अब देख
कंटेनर में इसको निकाल लेती हूँ। मैं इसको Red chillies और Curry leaves के साथ और ऑनियन के साथ गार्निश भी कर ली हूँ। मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से इसको यूज़ करना चाहिए। एक कटोरी में थोड़ी थोड़ी चटनी निकाल लेते हैं, जितना आपको चाहिए उतनी सी।
ली हूँ।
अब इसमें मैं रफली चॉप किए हुए ऑनियंस को मिक्स कर लेती हूँ। इस तरह से मिक्स करके आप रोटी में राइस में एंजॉय कर सकते हो। बहुत ही यम्मी यम्मी रेसिपी है, माउथ वाटरिंग रेसिपी है। बच्चों को बड़ों को सबको बहुत पसंद आएगी। आप एक बार ज़रूर ट्राई करना इस रेसिपी को। मेरे घर में तो सबको बहुत पसंद आती है इस चटनी, आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए। आज की हमारी सिंपल सी रेसिपी Amde ki bhaji chutney की रेसिपी तो रेडी हो गई है। आज का वीडियो आप सबको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस करना मत भूलना। Thanks for watching.